Hello friends, welcome to Studykar. तो आज की इस वीडियो लेक्चर में हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक को डिस्कस करेंगे और वो टॉपिक होगा हमारा पद्म पुरस्कार 2021 से रिलेटेड। इस वीडियो में हम पद्म पुरस्कार 2021 में किसे दिया गया है इस बात को डिस्कस करेंगे और पद्म पुरस्कार क्या है इसको भी हम डिस्कस करने वाले हैं। तो अगर आपको आपके एग्जाम में एक से दो अंक चाहिए तो आप इस वीडियो लेक्चर को अंत तक जरूर देखें। अगर आपने अभी तक Studykar को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें। इसके अलावा आप हमारे टेलीग्राम चैनल, फेसबुक पेज और ट्विटर अकाउंट को भी फॉलो कर सकते हैं। तो सबसे पहले ये देखते हैं कि पद्म पुरस्कार क्या हैं। तो 2021 में 25 जनवरी को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी ने 119 पद्म पुरस्कारों को मंजूरी दी है। अब इन पद्म पुरस्कारों में 7 पद्म विभूषण हैं, 10 पद्म भूषण हैं और 102 पद्मश्री पुरस्कार हैं। तो साथियों, आपको ये बात याद रखनी है कि इस बार यानी 2021 में कुल कितने पद्म पुरस्कार दिए गए हैं, तो 119 पद्म पुरस्कार दिए गए हैं। अब ये पद्म पुरस्कार जो होते हैं ये एक प्रकार के नागरिक सम्मान हैं, यानी नागरिकों को दिए जाने वाले सम्मान हैं। अब ये किस क्षेत्र में दिए जाते हैं यह प्रश्न है, तो इसका आंसर होगा कि यह जो है पद्म पुरस्कार कला, समाज सेवा, लोक कार्य, विज्ञान और इंजीनियरी, व्यापार और उद्योग, चिकित्सा, साहित्य और शिक्षा, खेलकूद, सिविल सेवा, इन सब में उत्कृष्ट कार्य करने वाले लोगों को ये पुरस्कार दिए जाते हैं। अब ये कब दिए जाते हैं इस बात को और जान लेते हैं। तो ये दिए जाते हैं गणतंत्र दिवस के मौके पर इनका, इनकी घोषणा की जाती है। और ये दिए जाते कब हैं? मार्च और अप्रैल में। राष्ट्रपति भवन में एक कार्यक्रम आयोजित होता है जिसमें इन पुरस्कारों को प्रदान किया जाता है। अब बात करते हैं कि पद्म पुरस्कार कितने प्रकार के होते हैं। तो पद्म पुरस्कार तीन प्रकार के होते हैं। कौन-कौन से? पद्म विभूषण, पद्म भूषण और पद्मश्री। ये तीन प्रकार हैं पद्म पुरस्कारों के। अब जानते हैं कि पद्म विभूषण क्या है। तो पद्म विभूषण जो है ये भारत सरकार के द्वारा दिया जाने वाला दूसरा सबसे बड़ा नागरिक सम्मान है। जब ये दूसरा है तो पहला कौन सा है? तो पहला है भारत रत्न। ठीक है, भारत रत्न भारत का सबसे बड़ा नागरिक सम्मान है। और उसके बाद किसका नंबर आता है? पद्म विभूषण का। इसकी स्थापना 2 जनवरी उन्नीस सौ चौवन को की गई थी। और आपको ये बात याद रखनी है कि वर्ष 2021 में 7 लोगों को यह पुरस्कार दिया गया है। फिर है पद्म भूषण। तो पद्म भूषण जो है ये पद्म विभूषण के बाद आने वाला पुरस्कार है और यह भारत का तीसरा सबसे बड़ा नागरिक सम्मान है। पहला हो गया भारत रत्न, दूसरा पद्म विभूषण और तीसरा है पद्म भूषण। इसकी स्थापना भी 2 जनवरी उन्नीस सौ चौवन को की गई थी।
और 2021 में यह पुरस्कार जो है वो 10 लोगों को दिया गया है। अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर आप भी चैनल पर नए हैं तो। अब जानते हैं पद्मश्री अवार्ड के बारे में। तो यह भारत सरकार के द्वारा दिया जाने वाला चौथा सबसे बड़ा नागरिक सम्मान है। इसकी स्थापना भी उन्नीस सौ चौवन में ही हुई थी। वर्ष 2021 में 102 लोगों को दिया जाएगा। ऐसे ही क्वेश्चन बनेंगे आपके एग्जाम में कि कितने लोगों को पुरस्कार दिया गया है। तो कुल टोटल जो पद्म पुरस्कार है 2021 में 119 लोगों को दिए गए हैं, जिसमें से 7 हैं Padma Vibhushan, 10 हैं Padma Bhushan और 102 हैं पद्मश्री। एक बात पद्मश्री के बारे में और जान लेते हैं कि ये पद्मश्री जो है ये केवल भारत के नागरिकों को ही दिया जाता है। Padma Vibhushan में विदेशी नागरिक हो सकते हैं, लेकिन पद्मश्री में केवल भारत के नागरिक ही होते हैं। अब 2021 के जो अवार्ड्स हैं उसको हम देखते हैं, उनके बारे में जानते हैं। तो सबसे पहला अवार्ड है Padma Vibhushan. तो ये सात लोग कौन हैं उनको देखते हैं Padma Vibhushan से सम्मानित। पहला है शिंजो आबे, इनको जनसेवा के क्षेत्र में दिया गया है और इनका संबंध है जापान से। ये जापान के पूर्व प्रधानमंत्री हैं। ठीक है, शिंजो आबे। शिंजो आबे के कार्यकाल में जापान और भारत के बीच में जो द्विपक्षीय संबंध हैं वो काफ़ी मधुर रहे हैं। इन्होंने 2007 में एक बहुत ही महत्वपूर्ण काम किया था। जापान, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया और भारत के बीच चतुर्भुज सुरक्षा वार्ता की शुरुआत की थी, जो कि इनके कार्यकाल का सबसे अच्छा कार्य था। फिर बात करते हैं एसपी बाला सुब्रमण्यम की। इन्हें मरणोपरांत यह पुरस्कार दिया गया है। पिछले वर्ष यानी 2020 में ही इनकी मृत्यु हुई है, तो इस बार उन्हें कौन सा पुरस्कार दिया गया है? Padma Vibhushan से सम्मानित किया गया है। इनको कला के क्षेत्र में मिला है। इनका संबंध तमिलनाडु से है। अगर हम एसपी बाला सुब्रमण्यम की बात करते हैं तो ये तेलुगु, तमिल, कन्नड़, हिंदी और मलयालम के प्रसिद्ध गायक हैं। इन्होंने लगभग चालीस हज़ार से अधिक गाने गाए हैं और 2001 में इन्हें पद्मश्री से सम्मानित किया गया, 2011 में Padma Vibhushan से और 2021 में इन्हें पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया है। तो इन्हें तीनों पुरस्कार मिले हैं। मतलब एसपी बाला सुब्रमण्यम को पद्मश्री, Padma Bhushan और Padma Vibhushan से सम्मानित किया गया है। फिर हैं डॉक्टर विल्ली मोनप्पा हेगड़े, इन्हें चिकित्सा के क्षेत्र में दिया गया है और इनका संबंध भी तमिलनाडु से है। ये जो हैं डॉक्टर विल्ली मुनप्पा हेगड़े, ये हृदय रोग विशेषज्ञ हैं और एक अच्छे शिक्षाविद, प्रेरक वक्ता और लेखक भी हैं। उन्होंने चिकित्सा पद्धति और नैतिकता पर कई किताबें लिखी हैं और इसके अलावा इन्हें 2010 में Padma Bhushan अवार्ड से भी सम्मानित किया गया है।
फिर हैं नरिंदर सिंह कपानी, इन्हें विज्ञान और प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में दिया गया है। इनका रिलेशन है यूएसए से, ठीक है। ये भारतीय मूल के भौतिक वैज्ञानिक हैं। इन्हें फोर्ब्स मैगजीन ने business of the century edition में अनसंग हीरोज के तौर पर नामित किया था। इन्होंने 1956 में एक शब्द दिया था, वह शब्द था फाइबर ऑप्टिक्स। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट होगा, इसको आपको नोट करना होगा। कौन सा शब्द दिया था इन्होंने? फाइबर ऑप्टिक्स, 1956 में ये शब्द दिया था इन्होंने। फिर है मौलाना वहीदुद्दीन खान, इनको अध्यात्म के क्षेत्र में दिया गया है। इनका रिलेशन है दिल्ली से, ये दिल्ली के रहने वाले हैं और इनका जन्म जो है 1 जनवरी 1925 को हुआ था उत्तर प्रदेश के आजमगढ़ में। और वे प्रसिद्ध इस्लामिक विद्वान हैं और शांति कार्यकर्ता है, मतलब हिंदू मुस्लिम एकता के लिए इन्होंने बहुत कार्य किया है। फिर है बीबी लाल, ये पुरातत्ववेत्ता हैं, पुरातत्व के क्षेत्र में दिया गया है इन्हें और इनका रिलेशन दिल्ली से है, ठीक है। और ये भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण यानी एएसआई के महानिदेशक के रूप में काम कर चुके हैं। और एक बात आपको याद रखनी है, जब बाबरी मस्जिद की खुदाई हो रही थी तो उस समय इस बात को बताने में बीबी लाल शामिल थे कि मंदिर के साक्ष्य मिल रहे हैं मस्जिद के नीचे, ठीक है। जब मस्जिद की खुदाई हो रही थी नीचे तो उन बीबी लाल वो व्यक्ति थे जिन्होंने ये कहा था कि मस्जिद के नीचे मंदिर की संरचना मिल रही है, यानी मंदिर के साक्ष्य मिल रहे हैं, ठीक है। उनकी एक किताब है राम उनकी ऐतिहासिकता, ये उनकी बुक है। फिर है सुदर्शन साहू, इन्हें कला के क्षेत्र में दिया गया है और इनका रिलेशन है उड़ीसा से, ठीक है। और ये उड़ीसा के प्रसिद्ध मूर्तिकार हैं, इन्होंने पौराणिक कथाओं पर आधारित बहुत सारी मूर्तियां बनाई हैं। इन्हें पहले पद्मश्री से सम्मानित किया जा चुका है और ये अक्सर चर्चा में कब रहते हैं, जब क्रिकेट मैच के दौरान ये खिलाड़ियों के चित्र उकेरते हैं। तो ये थे पद्म विभूषण से सम्मानित व्यक्ति, सात लोगों को पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया है। अब हम जानते हैं कि पद्म भूषण से संबंधित, से सम्मानित कौन-कौन से व्यक्ति हैं, ये हम देख लेते हैं। तो हैं सुश्री कृष्णन नायर शांता कुमारी चित्रा, ये गायक हैं, इनका रिलेशन केरल से है। तरुण गोगोई असम के पूर्व मुख्यमंत्री हैं, इन्हें भी पद्म भूषण से सम्मानित किया गया है। फिर हैं श्री चंद्रशेखर कंबार, इनका रिलेशन साहित्य से है और ये कर्नाटक से हैं। सुमित्रा महाजन जो कि पूर्व लोकसभा अध्यक्ष हैं और ये कहाँ से हैं, मध्य प्रदेश से हैं। फिर है इसके बाद नृपेंद्र मिश्रा जो कि पूर्व सचिव हैं भारत सरकार के, उन्हें भी पद्म भूषण से सम्मानित किया गया है।
फिर कौन है Padma Bhushan से सम्मानित व्यक्ति? रामविलास पासवान, ठीक है, इन्हें मरणोपरांत Padma Bhushan से सम्मानित किया गया है। ये पूर्व कैबिनेट मंत्री हैं और इनका रिलेशन बिहार राज्य से है। इसके बाद हैं केशुभाई पटेल, इन्हें भी मरणोपरांत Padma Bhushan सम्मान दिया गया है और ये गुजरात के पूर्व मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं। फिर है श्री कल्बे सादिक, इन्हें मरणोपरांत Padma Bhushan से सम्मानित किया गया है। इनका रिलेशन अध्यात्म से है, इस्लामिक गुरु हैं ये और ये उत्तर प्रदेश से आते हैं। इसके बाद है तरलोचन सिंह, इन्हें सार, ये सार्वजनिक मामलों में इन्होंने उत्कृष्ट कार्य किया है, इसलिए इन्हें दिया गया है। इनका रिलेशन है हरियाणा राज्य से। फिर है श्री रजनीकांत देवीदास सराफ, ये ट्रेड एंड इंडस्ट्री से रिलेटेड हैं और ये महाराष्ट्र से हैं। अब इसके बाद हम पद्मश्री पुरस्कारों की बात करें तो 102 पद्मश्री दिए गए हैं। तो यहाँ पर हम 102 पद्मश्री डिस्कस नहीं करेंगे, बल्कि वो डिस्कस करेंगे जो आपके एग्ज़ाम के लिए इम्पोर्टेंट हैं। अब इम्पोर्टेंट कौन से पद्मश्री होते हैं? जो किसी खेल से रिलेटेड खिलाड़ी होते हैं, उन्हें अगर पद्मश्री दिया जाता है तो वो ज़रूर क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। तो पद्मश्री से सम्मानित खिलाड़ी है पी अनीता, जिनका रिलेशन है बास्केटबॉल से, तमिलनाडु की हैं ये। फिर है मऊमा दास, टेबल टेनिस से रिलेटेड है, पश्चिम बंगाल की हैं ये। फिर है अंशु जमसेपा, ये अरुणाचल प्रदेश के हैं। फिर है माधवन नाम्बियार, ये एथलेटिक्स कोच हैं जिनका रिलेशन केरल से है। फिर है बीरेन सिंह, ये पैरा एथलीट हैं जिनका रिलेशन कहाँ से है? हरियाणा से। सुधा हरिनारायण सिंह, इनका संबंध है उत्तर प्रदेश से और ये एक क्या है? एथलेटिक्स है। फिर है के वाई वेंकटेश, ये पैरा एथलीट हैं। तो इस प्रकार से हमने पद्मश्री डिस्कस किए हैं मोस्ट इम्पॉर्टेंट। तो अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।
दोस्तों, Unacademy के बारे में मैं आपको बताना चाहूंगा। Unacademy India's largest online learning platform. यदि आपको करनी है तैयारी MPPSC और व्यापम की, तो आइए ज्वाइन कीजिए Unacademy को। साथियों, यहाँ पर आपको मिलेगा 500 से ज्यादा live classes with live doubt clearing session, 20,000 practice question और भी बहुत कुछ। साथियों, यदि आपको ये सारे फ्री प्लान्स चाहिए तो अभी डाउनलोड कीजिए गूगल प्ले स्टोर से Unacademy और यहाँ पर आप गोल सिलेक्ट करें MPPSC एंड व्यापम और कोड यूज कीजिए, मेरा कोड यूज कीजिए RAJANO.1। साथियों, सभी प्लान को फ्री एक्सेस करना के लिए आपको RAJANO.1 कोड यूज करना है। साथियों, यदि आप अपना प्रीलिम्स क्रैक करना चाहते हैं 2020 के लिए तो अभी एनरोल कीजिए प्रीलिम्स चैंपियनशिप बैच में, जो यहाँ पे टॉप 3 रैंकर होगा उससे मिलेगा वन मंथ का सब्सक्रिप्शन फ्री। यहाँ पर आपको डेट्स दी गई हैं 9 जनवरी, 16 जनवरी, 23 जनवरी और 30 जनवरी। तो तैयार हो जाइए साथियों। यदि आपको प्लस बैच ज्वाइन करना है फॉर ऑल राउंड प्रिपरेशन तो हमारे साथ जुड़िए। यहाँ पे आपको मिलेगा 60 days live crash course, live MCQ revision batch, dedicated live doubt clearing batch. साथियों, 14 जनवरी से हमारे प्रीलिम्स क्लियर करने के लिए एक ऐसा बैच ज्वाइन कीजिए जो केवल 60 डेज में आपका क्रैश कोर्स होगा। और ये बैच 14 जनवरी से शुरू हो चुका है जो 10 मार्च को एंड होगा। आप अभी एनरोल कर सकते हैं इस बैच को। साथियों, यदि आपको 60 डेज का रिवीजन कोर्स करना है केवल एमसीक्यू सीरीज के साथ तो ज्वाइन कीजिए MPPSC prelims का। हमारी डेडिकेटेड फैकल्टी जो है MP की टॉप एजुकेटर्स। साथियों, यदि आप 10 मंथ्स का फाउंडेशन बैच ज्वाइन करना चाहते हैं तो प्रीलिम्स और मेंस के लिए आंसर राइटिंग सेशन के साथ ये डेट 19 जनवरी से शुरू हो चुका है, लेकिन आप आज भी एनरोल कर सकते हैं हमारे साथ। तो साथियों, यहाँ पे आपको मिलेगा live classes, PDF note, weekly and mega quizzes. यदि आपने पहले से ही पढ़ लिया है तो आपके लिए है संपूर्ण ज्ञान रिवीजन कोर्स बैच। और साथियों, यदि आपने प्रीलिम्स क्रैक किया है 2019 का तो आपके लिए MPPSC मुख्य परीक्षा बैच, स्वप्न पूर्ति बैच। डाउनलोड कीजिए Unacademy, MPPSC व्यापम को सिलेक्ट करें, प्लस कोर्स पे सिलेक्ट करें और गेट सब्सक्रिप्शन पे सिलेक्ट करें तो आपको मिलेगा 10% का इंस्टेंट डिस्काउंट। पर ध्यान रहे, कोड यूज करना है RAJANO.1, तभी आपको हमारे 10% डिस्काउंट तुरंत ही मिलेंगे। तो साथियों, डाउनलोड कीजिए Unacademy, let's crack it.